नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 7 अगस्त 2020 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी दैत्य गुरु को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज शुक्रवार है, भाद्रपद मास कृष्ण पक्ष की आज चतुर्थी तिथि है। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र है दोपहर एक बजकर के चौंतीस मिनट तक और इसके पश्चात उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र है। सुकर्मा योग बवकरण है। बात हो गई panchang की। चंद्रमा आज कुंभ राशि में प्रातःकाल छह बजकर के सत्तावन मिनट तक रहेंगे और इसके पश्चात मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के सैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के तीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल दिन में दस बजकर के तीस मिनट से दोपहर बारह बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। यह अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज बहुला गणेश चतुर्थी व्रत है, संकष्टी गणेश चतुर्थी व्रत। सभी गृहस्थाश्रमियों को चाहिए कि भगवान गजानन की आराधना करें। भगवान गजानन की आराधना से जीवन काल में किसी भी प्रकार की परेशानी, समस्या, दुख, दारिद्र्य का नाश हो जाता है। तो गणेश जी की आराधना आज दंपतियों को अवश्य ही करनी चाहिए। प्रिय दर्शकों, अब तक हमने सदैव बात किया, जन्म कुंडली में यह ग्रह कमजोर है तो इसके लिए यह उपाय करें, इसका यह प्रभाव है। लेकिन यह भी विचारणीय होना चाहिए कि जन्म कुंडली में ग्रह बली भी तो होते हैं। ज्यादातर लोगों की कुंडली में ग्रह बली ही हैं, तो बलवान ग्रह का क्या प्रभाव होता है। और आज इस क्रम में सबसे पहले हम बात करेंगे भुवन भास्कर भगवान सूर्य नारायण की, यानी सूर्य आपकी जन्म कुंडली में बली हो तो आपके जीवन काल में इसका क्या प्रभाव देखने को मिलेगा, बलवान सूर्य आपको क्या क्या दे सकते हैं। तो दिव्य महाप्रयोग आज का बड़ा ही दिव्य है। तो दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। शुक्र और राहु युति बनाकर मिथुन राशि में संचरण कर रहे हैं। बुध और सूर्य युति बनाकर कर्क राशि में संचरण कर रहे हैं। गुरु और केतु युति बनाकर धनु राशि में, शनिदेव मकर राशि में, चंद्रमा कुंभ में राशि परिवर्तन करेंगे। प्रातःकाल ही चले जाएंगे मंगल के साथ, चंद्र मंगल योग बनाएंगे मीन राशि में।
तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर और साथ ही साथ आज प्रातः काल से ही गज केसरी योग का निर्माण हो जाएगा गोचर में। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सूर्य सिंह राशि के स्वामी है सूर्य। मेष राशि में उच्च के होते हैं सूर्य। जीरो अंश से लेकर बीस अंश तक सिंह राशि में मूल त्रिकोण के माने जाते हैं सूर्य, और इसके बाद स्वराशि। और वहीं मेष राशि में दस अंश पर परमोच्च हो जाते हैं, यानी आपकी कुंडली में मेष राशि में सूर्य हैं और दस अंश पर परमोच्च अवस्था में हैं, तो ज्योतिष शास्त्र कहता है कि फिर कोई जरूरी नहीं कि आपकी कुंडली में बाकी की ग्रह स्थितियां कैसी हैं। अगर ये सूर्य बली होकर के केंद्र अथवा त्रिकोण में बैठे हैं तो आपके कुंडली के जितने भी दोष हैं, दुर्योग हैं, सभी का शमन अकेले ये सूर्य करेंगे। सूर्य पिता के कारक हैं सूर्य, राज्य के कारक हैं सूर्य, शासन और प्रशासन के कारक हैं सूर्य, सम्मान, आत्मविश्वास, आत्मा के कारक हैं सूर्य। जन्म कुंडली में जिसके सूर्य बली हो, निसंदेह ऐसा जातक समाज में सम्मानित होता है, पूज्य होता है। कह सकते हैं आप कि ऐसा जातक थोड़ा अहंकारी भी होता है। थोड़ा शब्द इसलिए मैंने कहा क्योंकि उसे पता होता है कई बार कि वो अहंकार नहीं कर रहा, लेकिन उसका स्वभाव ऐसा होता है कि लोगों को इस बात का एहसास होता है कि सामने वाले के अंदर अहंकार कूट कूट कर भरा है, जबकि वो मूलतः ऐसा नहीं होता। क्यों? क्योंकि सूर्य बली जिनकी कुंडली में है वो कहीं ना कहीं थोड़े गंभीर अपने आप में रहने वाले और अपने मन की करने वाले होते हैं। अब अपने मन की करने वाले आप हों, चाहे वो सही ही क्यों ना करते हों, परंतु सदैव अपने मन की अगर आप करते हो तो सीधी सी बात है आप निर्बाधित रूप से घोषित अहंकारी हैं, तो अहंकारी आपको मान लिया जाता है। लेकिन सूर्य अगर कुंडली में बलवान है तो ऐसा जातक समाज में मान सम्मान पद प्रतिष्ठा, सूर्य बलवान है जरूरी नहीं है, परंतु सूर्य बलवान है तो ऐसा जातक सरकारी नौकरी में अवश्य ही सफलता प्राप्त कर लेता है। ऐसा जातक सरकार में अथवा शासन प्रशासन में अपनी पकड़ रखता है, उच्च पद पर होता है। सूर्य अगर कुंडली में बलवान हो, उच्च के हो, मूल त्रिकोणी हो, मित्र के घर में हो, अच्छी स्थिति में हो, पापग्रह से दृष्ट अथवा युत न हो, तो ऐसे जातक के पिता भी बड़े सफल व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं और ऐसा जातक अगर पिता का किया हुआ कार्य करे तो वो जीवन काल में और भी जबरदस्त सफलता हासिल कर सकता है। ऐसे जातक को पिता का स्नेह प्रेम, पिता का स्नेह और प्रेम सबको प्राप्त होता है, लेकिन ऐसे जातकों के पिता के साथ संबंध अच्छे होते हैं। याद रखिएगा, ये तब जब सूर्य कुंडली में पीड़ित अर्थात राहु से युक्त अथवा शनि से दृष्ट ना हो। सबसे बड़ी बात यह होती है कि जन्म कुंडली में अगर सूर्य बलवान है तो ऐसे जातक के अंदर आत्मविश्वास गजब का होता है, कूट कूट कर भरा होता है। अगर सूर्य कुंडली में बली है तो ऐसे जातक का आत्मविश्वास, वो किसी भी तरह की परिस्थिति से तब तक घबराता है जब तक परिस्थिति उसके सामने ना आ जाए, और एक बार जब परिस्थिति उसके सम्मुख आ जाए तो फिर अगली बारी घबराने की परिस्थिति की होती है। यानी परिस्थिति ही घबराएगी, जब घबराता वो भी है क्योंकि ये मानव का स्वभाव है, लेकिन तब तक जब तक वो परिस्थिति को जान नहीं लेता। एक बार जब परिस्थिति को वो जान लेता है, इसके बाद परिस्थिति के घबराने की बारी परिस्थिति की होती है। तो आप अपनी जन्म कुंडली को खोलिए और देखिए सूर्य किस अवस्था में है। सूर्य उच्च के हो, मूल त्रिकोणी हो, स्वराशि के हो अथवा मित्रगृही हो, चंद्रमा की राशि में हो, मंगल की राशि में हो, यानी मेष अथवा वृश्चिक में, धनु अथवा मीन में, विशेषकर मेष में, सिंह में और धनु में, ये अग्नि तत्वीय राशि हैं। इन राशियों में सूर्य का बल और ज्यादा बली हो जाता है। तो अगर आपकी कुंडली में सूर्य बली अवस्था में, अब सवाल यह उठता है कि क्या कुंभ राशि में सूर्य बलवान नहीं हो सकते? हो सकते हैं, हाँ, ये अवश्य है कि यहां पर वो क्षमता उनको नहीं मिलती क्योंकि ये मित्र का घर नहीं है। सो अगर कुंडली में शनि के साथ तात्कालिक मित्रता में भी होते हैं तो सम हो जाएंगे, पूर्ण बलि उनको नहीं कहा जा सकता। फिर भी अगर सम अवस्था में भी बलाबल के साथ हैं, गुरु से दृष्ट हैं, तो ऐसे जातक के अंदर आत्मविश्वास होगा, ऐसे जातक के अंदर तेज होगा। एक और बात नोट करिए कि बलवान सूर्य वाले व्यक्तियों के अंदर एक अजब ही आत्मविश्वास और तेज उनके अंदर होता है, जो सामने वाले को यह महसूस करा देता है कि इस व्यक्ति की बात ही कुछ और है। यह सूर्य कराते हैं, यह चमक केवल और केवल सूर्य प्रदान करते हैं। तो जन्म कुंडली में सूर्य की स्थिति बहुत मायने रखती है। किसी भी प्रकार से अगर आपकी कुंडली में सूर्य बलवान है तो यह बात तय है कि ऐसा जातक अपने आत्मविश्वास के बदौलत सब कुछ हासिल कर सकता है, सब कुछ। जन्म कुंडली के लग्न में हो, जन्म कुंडली के भाग्य में हो, जन्म कुंडली के दशम में हो और जन्म कुंडली के लाभ में हो, तो ये सूर्य अत्यंत श्रेष्ठ फल प्रदायक बन जाते हैं। कुंडली के पराक्रम भाव में बैठ करके भी इनका अच्छा ही प्रभाव मिलता है। उस अवस्था में जातक पराक्रम के बदौलत सब कुछ हासिल करता है। पंचम भाव में होने पर भी खराब तो नहीं है, लेकिन संतान उत्पत्ति में बाधा उत्पन्न करने लगते हैं। संतान उत्पत्ति में बाधा लाभ में भी बैठकर यानी ग्यारहवें भाव में बैठकर के भी उत्पन्न करते हैं, विलंबित संतति प्रदान करते हैं। आशा करता हूं आपकी कुंडली में सूर्य बलवान होंगे, और सूर्य बलवान है तो उन्हें और बलवान करिए। जरूरी नहीं है रत्न पहन करके, सूर्य की आराधना करके, पिता का सम्मान करके, आप अपने सूर्य को बलि कर सकते हैं। अब चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा लाभ भाव में संचरण कर रहे हैं, परंतु प्रातःकाल ही राशि परिवर्तन करके आपकी राशि से बारहवें भाव में चले जाएंगे। चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। राशि परिवर्तित करते ही चंद्रमा अपना कोई प्रभाव नहीं देते। ग्रह स्थिति आपके लिए आज भी अच्छी बनी हुई है। समाज में, कार्यक्षेत्र में बड़े लोगों से सम्मान मिलने वाला है, इसके योग बन रहे हैं। तो वहीं जिम्मेवारियों के प्रति आज आप सावधान रहिए, भाग्य का साथ मिलेगा, सारे काम आपके वक्त पर हो जाने वाले हैं। तो वहीं यात्रा का कोई कार्यक्रम अगर आपने बना रखा है तो या तो उसमें बदलाव करना पड़ सकता है अथवा यात्रा के कार्यक्रम में विघ्न अथवा रुकावट आ सकती है। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन शुभ दिखाई पड़ रहा है। व्यापारियों के लिए भी दिन आर्थिक रूप से बढ़िया है, फायदा कराने वाला है। शेयर मार्केट में आप निवेश करते हैं तो निवेश कर सकते हैं और भावुक होकर के कोई बड़ा फैसला आज बिल्कुल मत लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन की बात करूं, बिल्कुल बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर रहेगा और प्रेमियों के लिए भी दिन देखा जाए तो है तो मतभेदपूर्ण, लेकिन प्रेम से भरा। और विद्यार्थियों के लिए आज बढ़िया दिन है। कम मेहनत में अच्छी सफलता, तो आपके लिए इससे बढ़िया क्या हो सकता है। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें, कहीं कोई परेशानी नहीं। पैर में दर्द से संबंधित अगर कोई तकलीफ या पेट से संबंधित कोई तकलीफ थी तो वो दूर हो जाएगी। गुलाब जल की एक छोटी शीशी, छोटी बड़ी जो आपसे हो सके, गुलाब जल ले जाकर के मां भगवती जगदम्बा के मंदिर में आज दान कर दीजिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। वृषभ की बात कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। अपनी योजनाओं पर एक बार विचार कर लीजिए, सफल तो आप होंगे ही होंगे। गोचर कुंडली में चंद्रमा दसम में है, राशि परिवर्तित करके लाभ की ओर जा रहे हैं, लेकिन फल आज दसम का ही देंगे, लाभ मिलेगा। नौकरी चली गई है और प्रयत्न आपने कर रखा है तो रिजल्ट आ सकता है। धन के दृष्टिकोण से भी स्थिति बेहतर होती दिखाई पड़ रही है। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए दिन सफलता प्रदायक। व्यापारियों को आज अचानक धन लाभ होने वाला है। व्यापार से संबंधित कुछ बड़ी योजनाएं बनेंगी। अप्रत्याशित कोई कार्य जो बहुत दिनों से रुका हुआ था वो पूरा होगा। वहीं नौकरी पेशा लोगों के लिए बता दूं, प्रोफेशनल रिश्ते आपके मजबूत होते दिखाई पड़ रहे हैं। किसी से किसी भी प्रकार का विवाद मत करिएगा, विशेष करिए कार्य प्रारंभ करिए घर से। जीवन साथी के साथ आज विवाद नहीं होना चाहिए। तो वहीं प्रेमियों के लिए भी दिन बढ़िया है। प्रेम संबंध में आज सब कुछ बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो भी रुकिए, आज मत करिए। और विद्यार्थियों को मेहनत अत्यधिक करनी पड़ेगी, लेकिन सफलता प्रदायक है दिन। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो पुराने रोग एक बार फिर से आपको परेशान कर सकते हैं, सावधान रहिएगा। आज मां जगदम्बा के मंदिर में जाकर के लाल चंदन दान करिए। लकी अंक आपके लिए छह, लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है और निवेश आप कर सकते हैं। बात मिथुन की कर लेते हैं। मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है।
हर प्रकार से दिन बढ़िया है। भाग्य आज भी आपके साथ चल रहा है, काम सारे बनेंगे, घर परिवार जमीन जायदाद हर मामले में दिन बढ़िया है। हर मामले में भाग्य आपका साथ दे रहा है। जरूरत पड़ने पर लोगों से सहयोग मिलेगा। कार्यस्थल पर आपके सारे काम बनते दिखाई पड़ रहे हैं। कहीं किसी कार्य में अगर बाधा और विघ्न उत्पन्न हो रही थी, वो कार्य खुद ही अपने आप होगा। जो कार्य रुका हुआ था सब बनने वाला है। नौकरी पेशा लोगों को बता दूं कि सबको साथ लेकर के चलना है, इस बात को आप गांठ बांध लीजिए। और व्यापारियों के लिए भी दिन व्यापार में फायदा दिलाने वाला है, लाभ की स्थिति बनी रहेगी। हालांकि व्ययाधिक्य की स्थिति भी बन रही है, व्यय होगा, चिंता की कोई बात नहीं, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और अपने दिल की बात दिल में ही रखिए, हर किसी से शेयर मत करिए, नहीं तो नुकसान होगा। प्रेमियों के लिए दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है, जीवन साथी के साथ संबंध में मधुरता आएगी। और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो आज दिन ठीक नहीं है, संघर्ष भरा है, कड़ी मेहनत के बाद सफलता मिलेगी। सफलता मिलेगी ये बढ़िया है, परंतु कड़ी मेहनत के बाद मिलेगी, हो सकता है ये आपके लिए अच्छा न हो। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो कफ व पित्तजन्य रोगों से आपको परेशानी हो सकती है, जरूरत पड़ने पर डॉक्टर से राय ले लीजिएगा। बाकी वैसे कोई विशेष परेशानी नहीं है। अपने भोजन में से थोड़ा सा अन्न निकाल कर और कुत्ते को आज दीजिएगा। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आप कर सकते हैं। कर्क की बात कर लेते हैं। कर्क राशि के जातकों के लिए भी दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है, परंतु थोड़ी मानसिक अशांति के साथ। वैसे तो आज आप जिससे भी मिलेंगे उसे प्रभावित करेंगे। घर परिवार, रिश्तेदार, जमीन जायदाद से संबंधित कोई मसला, कोई मामला, कोई अत्यंत महत्वपूर्ण मामला वो सुलझने की स्थिति में आ जाएगा। यानी पूरी तरह सुलझना नहीं है, लेकिन हां उस पर अब जल्दी ही मुहर लगने वाली है, कब ये सुलझ गया। जो भी कार्य करिए उसे अधूरा मत छोड़िए, उसे पूरा करने का प्रयास करिए। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन सामान्य है, ठीक ठाक, बहुत अच्छा नहीं तो खराब भी नहीं। व्यापारियों को भाग्य का साथ पूर्णतः न मिल पाने के कारण व्यापार में थोड़ी परेशानी होगी, लेकिन काम आपके सारे बनेंगे, धनागमन है। व्यापार से संबंधित नई योजना बनाने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। और कोई पुरानी वस्तु अगर खरीदने वाले हैं तो आज मत खरीदिए। अविवाहित हैं तो विवाह का प्रस्ताव मिलेगा, प्रेमी हैं तो प्रेम संबंध में दिन बढ़िया है, और विद्यार्थी हैं दिन बहुत बढ़िया है। शेयर मार्केट इत्यादि में पैसा निवेश करते हैं तो आज न करिए, स्थितियां आपके फेवर में नहीं है, नुकसान होगा। और आज थोड़ा थकान भी आप महसूस कर सकते हैं, सेहत में थकान दिखाई पड़ रहा है, थोड़ी परेशानी होगी। मां भगवती जगदम्बा अथवा लक्ष्मी जी के मंदिर में आज खीर का भोग ले जाकर के दान करेंगे, प्रसाद भोग लगाइए, बाद में आप उसे पा सकते हैं। लकी अंक आपके लिए नौ, लकी कलर हरा है। सिंह की बात कर लें तो जो भी बड़े फैसले हैं जो आप लेना चाहते हैं अवश्य लीजिए। अपने दिल की आवाज सुनिए और फिर जो निर्णय लेना चाहते हैं लीजिए। कोई बड़ा मौका आपको मिलने वाला है। नौकरी पेशा लोगों के लिए देखा जाए दिन बहुत बढ़िया, पदोन्नति के आसार बन रहे हैं। वेतन सहित कई मामलों में जहां अधिकारियों की सहानुभूति आपको प्राप्त हो रही है, वहीं व्यापारियों के लिए भी देखा जाए तो दिन सामान्य से अच्छा है। निवेश सोच समझ करके आज करना है, नहीं तो जल्दबाजी से नुकसान हो जाएगा। और अपना वाहन आज किसी को उधार नहीं देना, इस बात का ख्याल रखिए। प्रेम संबंध के लिए देखा जाए तो दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। प्यार का इजहार भी करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और जीवन साथी के साथ आज अच्छा समय बीते, यानी घर का माहौल बढ़िया है। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो आज बेवजह की तनाव के कारण आप अपनी सेहत खराब कर सकते हैं। वैसे सेहत में कहीं कोई परेशानी नहीं। मां लक्ष्मी की प्रातःकाल आरती करिएगा और दिन भर मां की कृपा बनी रहेगी। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश विचार करके कर सकते हैं। कन्या की बात कर लेते हैं। जो भी कार्य आप कर रहे हैं, चाहते हैं कि इसका मनचाहा परिणाम मिले, तो बस एक बात ख्याल रखिए, क्या मनचाहा परिणाम चाहिए तो धैर्यपूर्वक काम करिए। नए विचार आपके मन में पूरे दिन आते रहेंगे, लेकिन धैर्यपूर्वक आपको काम करना होगा। सफलतादायी यात्रा का कार्यक्रम बनेगा। तो वहीं नौकरी पेशा लोगों के लिए देखा जाए तो कार्यक्षेत्र में आज काम की अधिकता होने वाली है, लेकिन एक बात तय है, दिन बढ़िया रहने वाला है। काम अधिक जरूर होगा, होंगे सारे काम। वहीं व्यापारियों के लिए अगर देखा जाए तो आज निवेश सावधानी पूर्वक करना है, क्योंकि पैसा फंस सकता है। और वहीं कोई पुराना विवाद आज आपका निपट जाएगा। विवाद में आपको अप्रत्याशित जीत हासिल होने वाली है। और किसी के साथ जबरदस्ती नहीं करना है, अपनी बात जबरदस्ती मनवाने की कोशिश नहीं करनी। वो आपका प्रेमी क्यों ना हो, जीवन साथी क्यों ना हो, आपका करीबी मित्र क्यों ना हो, जबरदस्ती नहीं। जीवन साथी के साथ भी आज आपको सभ्यता के साथ प्यार से पेश आना होगा। भावनात्मक दबाव या किसी भी तरह से दबाव नहीं डालना। विद्यार्थियों के लिए दिन बढ़िया है। कोई प्रतियोगी परीक्षा इत्यादि में आप भाग लेने वाले हैं, आसानी से आपको सफलता मिलेगी। मानसिक थकान और नींद की कमी से आज आप थोड़े परेशान हो सकते हैं। आज आप हनुमान जी के मंदिर में चले जाइए और हनुमान जी को एक चुटकी सिंदूर अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए छह, लकी कलर आपके लिए हल्का पीला है। निवेश ना करें। तुला की बात कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? दिन सामान्य है, मिला जुला, बहुत अच्छा भी नहीं तो खराब भी नहीं, लेकिन हां काम बनेंगे। किसी बुरी लत से छुटकारा चाहते हैं, प्रयास करिए, सफलता मिलेगी। नौकरी में वेतन वृद्धि या प्रमोशन के लिए अगर आप चिंतित थे और चाहते थे कि यह काम बने, आपने इसके संबंधित प्रयत्न भी किया था, तो खुशखबरी के लिए तैयार रहिए। जो धैर्य आपने अब तक बनाए रखा था आगे भी बनाए रखिए। कार्यस्थल पर यानी नौकरी पेशा है आप, तो ऑफिस में किसी भी प्रकार का वाद विवाद नहीं होना चाहिए, इस बात को गांठ बांध दीजिए, नहीं तो मुश्किल में पड़ेंगे आप। व्यापारी वर्ग के लिए दिन सामान्य जमीन जायदाद का काम अगर आप करते हैं तो लाभ होगा। किसी का भी अपमान आज आपको नहीं करना चाहिए, वैसे तो कभी नहीं करना चाहिए, आज बिल्कुल मत करिए। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य, वाणी पर संयम नहीं रखा तो प्रेम संबंध में परेशानी आएगी। विद्यार्थियों के लिए दिन अच्छा, दाम्पत्य सुखद है और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो अचानक सिर दर्द की शिकायत आएगी और थोड़ी देर तक आप बेचैन होंगे। हालांकि कोई ज्यादा बड़ी परेशानी नहीं है, घबराने की आवश्यकता नहीं है। जरूरतमंद या कोई, कोई गरीब आपको दिखाई पड़े तो उसे आज भोजन कराइए, नाश्ता करा दीजिए, नहीं थोड़ा पैसा दे दीजिए, बढ़िया रहेगा। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर ब्लू और निवेश आज आप कर सकते हैं। वृश्चिक की बात कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो कहीं पैसा अगर आपका फंसा हुआ है तो वो मिल जाएगा, या यूं कहें कि सूचना मिल सकती है, सामने वाला ये सूचना पहुंचा दे कि आपके लिए ही लगा हुआ हूं, आज या कल मैं आपको दे दूंगा। कोई अच्छी खबर आपको मिलने वाली है, हो सकता है यही खबर अच्छी हो। योजनाबद्ध ढंग से अगर आप काम करेंगे तो सफलता अवश्य मिलेगी। नौकरी पेशा लोगों की बात करूं, दिन बेहद खास है। कार्यस्थल पर अधिकारियों से आपके संबंध बहुत अच्छे बनते दिखाई पड़ रहे हैं और कोई नया ऑफर भी आपको प्राप्त होता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
यानी मिला जुला करके देखा जाए तो दिन हर प्रकार से बढ़िया है। पूर्व से आ रही समस्या से, परेशानी से आपको मुक्ति मिलेगी। रुका हुआ काम बन जाएगा तो वहीं रुका हुआ पैसा भी प्राप्त होने वाला है। किसी से झूठ नहीं बोलना और झूठ बोल करके अपना काम बनवाने की अगर सोच रहे हैं तो ये बाद में आपको मुश्किल में डालेगा और किसी तीसरे की वजह से आज प्रेम संबंध में परेशानी आएगी। तो प्रेम संबंध में किसी तीसरे की एंट्री रोक लगा दीजिए उस पर। विद्यार्थियों की बात करूं तो कम मेहनत में ही अच्छी सफलता मिलने वाली है। दिन बहुत बढ़िया है। दाम्पत्य जीवन सुखद और सेहत के दृष्टिकोण से अगर देखें तो आंखों में इंफेक्शन हो सकता है, आंखों से संबंधित परेशानी की स्थिति है, जरा सावधान रहिए। और हनुमान जी के मंदिर में जाकर के हनुमान जी के मंदिर में तुलसी पत्र की माला हनुमान जी को अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए छह, लकी कलर आपके लिए आज कत्थई, निवेश कर सकते हैं। धनु की बात कर लें, जीवन अपने जीवन को सहज बना करके रखिए, सामान्य बना करके रखिए, बहुत जल्दबाजी नहीं करनी है, अति उत्साह में नहीं पड़ना है, धैर्य के साथ काम करना है। कार्यक्षेत्र में अगर देखा जाए तो आपका प्रदर्शन जबरदस्त है। अपनी इमेज सुधारना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं, अपने आप को सिद्ध करना चाहते हैं, इस समय का लाभ उठाइए। व्यापारियों के लिए दिन सामान्य। निवेश करना चाहते हैं तो पहले आपको विचार करना होगा, क्योंकि आज निवेश जोखिम भरा होगा, खतरे से खाली नहीं है, नुकसान होगा। मैं मना करता हूं शेयर मार्केट में निवेश करने से। जीवन साथी से अनबन अगर होती है तो आगे बढ़कर के आपको जीवन साथी को मनाना होगा, घर का माहौल बढ़िया बना करके रखना है और सब बाकी ठीक हो जाएगा, चिंता नहीं है। विद्यार्थियों के लिए भागदौड़ थोड़ी ज्यादा है, किसी न किसी बात की आपको टेंशन होगी। मौसमी बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य और दाम्पत्य जीवन मैं फिर से कहूंगा संभाल कर चलना है। कफजन्य रोग, पानी से संबंधित रोगों की शिकायत या संभावना अथवा दाहिनी हाथ में आज चोट चपेट लग जाए ऐसी स्थिति होगी। मां जगदम्बा के मंदिर में जाकर के आज धूप बत्ती दान करिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश के लिए मैंने मना किया है। मकर की बात कर लेते हैं। परिवार के मध्य अगर कोई अनबन चल रही है, कोई कठिन परिस्थिति आ खड़ी हुई है तो उसे खत्म करने की कोशिश अब आपको करनी चाहिए, आप सफल हो जाएंगे। कोई कार्य जो बहुत दिनों से रुका पड़ा था, अगर आप चाहते हैं वो पूरा हो जाए तो उसके लिए कड़ी मशक्कत करिए, काम अवश्य बनेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए देखा जाए तो दिन ठीक है, अधिकारियों से सहयोग मिलेगा। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन भाग दौड़ भरा। कमीशन से संबंधित अगर काम करते हैं तो शाम तक लाभ हो सकता है। वैसे आपको धैर्यपूर्वक काम करते रहना होगा, लाभ तो मिलेगा ही। अति उत्साह में आकर के बिना विचारे किसी से कोई ऐसी बात कह बैठे जो बाद में आपके लिए मुश्किल में आपको डालने वाला होगा, तो जरा सोच समझ करके चलिए। आज किसी से भी कोई बात शेयर कर देना ये ठीक नहीं है। प्रेम संबंध को वैवाहिक संबंध में तब्दील करना चाहते हैं तो पेरेंट्स से बात करिए। प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया, दाम्पत्य जीवन सुखद और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन कुछ उतार चढ़ाव भरा है, यानी पढ़ाई बहुत अच्छी नहीं होने वाली है। सफलता लेकिन मिलेगा। अगर पूर्व की आपकी पढ़ाई की बात कर ले तो अच्छा हुआ है और कोई ऑनलाइन परीक्षा इत्यादि है तो वहां आप सफल होंगे, या ग्रुप में पढ़ाई कर रहे हैं तो वहां आप सफल होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आज आपको एक ही बात का ख्याल रखना है, भोजन में सावधानी रखनी है, क्योंकि पेट से संबंधित परेशानियों की संभावना है और सिरदर्द की शिकायत भी हो सकती है, तो जरा सावधान रहिए।
मां लक्ष्मी की आज आरती करिए, आपको लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर हल्का पीला है। निवेश ना करें। कुंभ की बात कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो दिन बढ़िया है, बस योजनाबद्ध ढंग से काम करिए, भाग्य आपके साथ है। कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, कर सकते हैं। व्यवहार अपना सकारात्मक रखिए, प्रैक्टिकल बनकर के रहिए। जरूरत पड़ने पर संतान की ओर से आपको सहयोग मिलेगा। सफलता आपको भी मिलने वाली है। जीवन साथी की सफलता से खुशी मिलेगी, यानी मिला जुला करके देखा जाए तो आज का दिन बढ़िया है। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी देखा जाए तो दिन अच्छा है, है मेहनत भरा लेकिन अच्छा है। आज की गई मेहनत आपको आज और आने वाले दिनों में भी लाभ देती रहेगी, तो जी भर के मेहनत करिएगा। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो आपको अच्छा फायदा होने वाला है। किसी को कुछ उधार नहीं देना, विशेषकर पैसा उधार देने वाले हैं आज मत दीजिए। और आज आपके सहयोग से आपके जीवन साथी का अथवा व्यापारिक पार्टनर अगर कोई है तो पार्टनर का रुका हुआ कोई काम पूरा होगा। लव लाइफ अच्छी रहने वाली है। और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो दिन बढ़िया है, आगे बढ़ने का आपको मौका मिलेगा। पेट से संबंधित परेशानियां हो सकती हैं, खान पान का जरा ध्यान रखिए और समय पर भोजन लीजिए। मांसाहार और मद्यपान से परहेज रखिएगा। मछलियों को आज दाना डालिएगा। लकी अंक आपके लिए आज आठ, लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी। निवेश कर सकते हैं। मीन की बात कर लें तो जितने भी आपके सोचे हुए काम हैं वो शुरू करने की तैयारी कर लीजिए, कमर कस लीजिए, परेशानियां अब कम होने वाली हैं। कोई पुराना कोर्ट केस चला रहा था वो जल्द ही या तो समाप्त हो जाए या उससे आपको मुक्ति मिल जाए, यानी अब आप बाहर निकल रहे हैं समस्याओं से। धन कमाने का नया अवसर जल्द आपको मिलने वाला है। रुका हुआ पैसा हाथ आने वाला है तो काम आगे बढ़ेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए देखा जाए जरूर दिन थोड़ा मेहनत भरा है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। दिक्कत यह है कि अधिकारी वर्ग का प्रेशर भी बना रहेगा। आप इसको कैसे मैनेज करेंगे ये तो आप ही जानते हैं। सावधानी से काम करिए। व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन सामान्य है, बस हिसाब किताब है, पैसे से संबंधित कोई लेन देन है, सावधान होकर के करिए। और किसी भी सामान्य छोटी छोटी बातों में लड़ जाना या विवाद कर देना ये आपको मुश्किल में डालेगा। किसी को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा मत करिए। लव लाइफ आज आपकी बढ़िया रहने वाली है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। जीवन साथी से बराबर का सहयोग और प्यार मिलेगा। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य और विद्यार्थी आज परेशान रहेंगे, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। सेहत को लेकर के जरा सावधान रहना होगा। मांसाहार अगर इत्यादि करते हैं तो इससे दूरी बना करके रखिए और मां जगदम्बा के मंदिर में जाकर के लाल चुनरी अर्पित करिए, मां की कृपा प्राप्त होगी। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज पीला है और निवेश ना करें। तो प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।